सब्सक्राइब करें Technical Bits चैनल को और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello guys, welcome to Technical Bits YouTube channel. और गाइस आज हम बात करने वाले Vivo Y16 versus Vivo Y22। आज हम इन दोनों डिवाइस के अंदर फ्यूचर कंपेयर करेंगे और आपको बताएंगे कि आपके लिए कौन सा फ़ोन वैल्यू फॉर मनी है। तो चलेगा इस फटाफट से वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो गाइस यहाँ पर हम सबसे पहले बात करने वाले डायमेंशन के बारे में। तो यहाँ पर हमें Vivo Y16 के अंदर वीट देखने को मिलती है 2.98 इंच, हाइट यहाँ पर हमें 6.46 इंच देखने को मिल जाती है, डेप्थ यहाँ पर हमें 0.32 इंच देखने को मिलता है, वेट यहाँ पर हमें 184 ग्राम देखने को मिल जाता है। वही Vivo Y22 की बात करें तो यहाँ पर हमें वेट देखने को मिलती है 3.00 इंच, हाइट यहाँ पर हमें 6.47 इंच देखने को मिलती है, डेप्थ यहाँ पर हमें 0.33 इंच देखने को मिलता है, वेट यहाँ पर हमें 190 ग्राम देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर दोनों का डायमेंशन सेम टू सेम देखने को मिलता है, ज़्यादातर डायमेंशन में डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है, यानी कि बॉडी फील के लिए आप किसी भी डिवाइस को परचेस कर सकते हो। नेक्स्ट गाइस बात करते हैं दोनों के डिस्प्ले के बारे में। तो यहाँ पर हमें Vivo Y16 के अंदर 6.51 इंच का I P S L C D display देखने को मिलता है, seven two zero two one six zero zero pixel का एच डी प्लस रिजोल्यूशन देखने को मिल जाता है, सिक्सटीन हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाता है। Vivo Y22 की बात करें तो यहाँ पर हमें 6.55 इंच का I P S L C D display देखने को मिलता है, seven two zero is to one six one two pixel का एच डी प्लस रिजोल्यूशन देखने को मिलता है, सिक्सटीन हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर दोनों का डिस्प्ले सेम टू सेम देखने को मिलता है, ज़्यादातर डिस्प्ले के अंदर डिफरेंस देखने को नहीं मिलता। नेक्स्ट गाइस बात करते हैं दोनों के कैमरा सेटअप के बारे में। तो Vivo Y Y16 के अंदर हमें ड्यूअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, थर्टीन एम पी का मेन लेंस देखने को मिलता है, टू पॉइंट टू की अपाचर के साथ टू एम पी का मैक्रो लेंस देखने को मिल जाता है और सेल्फी कैमरा यहाँ पर हमें फाइव मेगापिक्सल का देखने को मिलता है। वहीं Vivo Y22 की बात कर ले तो यहाँ पर भी हमें ड्यूअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, फिफ्टीन एम पी का मेन लेंस देखने को मिलता है, वन पॉइंट एट की अपाचर के साथ टू एम पी का मैक्रो लेंस देखने को मिल जाता है और सेल्फी कैमरा यहाँ पर हमें एट मेगापिक्सल का देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर camera setup almost Vivo Y22 का बेहतर देखने को मिल जाएगा Vivo Y16 की कंपैरिजन में। नेक्स्ट गाइस बात करते हैं इन दोनों के परफॉर्मेंस के बारे में। तो Vivo Y16 के अंदर हमें MediaTek Helio P35 का ट्वेल्व नैनोमीटर वाला चिपसेट देखने को मिलता है। वही Vivo Y22 के अंदर हमें MediaTek Helio G85 का ट्वेल्व नैनोमीटर वाला चिपसेट देखने को मिलता है। यानी कि अगर आप गेम वगैरह के लिए फ़ोन परचेस करते हो तो आपके लिए Vivo Y22 performance के लिए बेहतर रहने वाला है, क्योंकि G85 P35 से काफ़ी बेहतर है। तो यानी कि अगर आपको फ़ोन परचेस करना है गेमिंग के लिए तो आप ये ही परचेस कर सकते हो। नेक्स्ट गाइस बात करते हैं दोनों के मेमोरी सेटअप के बारे में। तो Vivo Y16 के अंदर में तीन वेरिएंट देखने को मिलते हैं, तीन जी बी, बत्तीस G B, three G B, sixty four G B और four G B, sixty four G B. यहाँ पर आपको expandable storage two five six G B तक देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको डेडिकेटेड कार्ड स्लॉट देखने को मिल जाएगा, यानी dual SIM plus memory card आप अलग से यूज़ कर पाएंगे। वही Vivo Y22 की बात करें तो यहाँ पर हमें दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, four G B, sixty four G B और six G B, one twenty eight G B. यहाँ पर आपको expandable storage one T B तक देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर भी आपको डेडिकेटेड कार्ड स्लॉट देखने को मिल जाएगी, यानी ड्यूअल सिम प्लस अलग से आप मेमोरी कार्ड यूज़ कर पाएंगे।
नेक्स्ट गाइस बात करते हैं दोनों के बैटरी बैकअप के बारे में। तो वीवो Y16 के अंदर में पाँच हज़ार एम एच की बैटरी और दस वोट का चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिलता है। वही वीवो Y22 की बात करते हैं, यहाँ पर भी हमें पाँच हज़ार एम एच की बैटरी और अठारह वोट का चार्जर देखने को मिलता है। यहाँ पर आपको वीवो Y16 के कंपैरिजन में वीवो Y22 के अंदर बेहतर चार्जर देखने को मिल जाता है। नेक्स्ट गाइस बात करते हैं दोनों के सिक्योरिटी के बारे में। तो यहाँ पर आपको वीवो Y16 के अंदर साइड माउंट फिंगरप्रिंट स्कैनर और फेस रिकॉग्नाइजेशन देखने को मिल जाएगा। वही वीवो Y22 के अंदर भी आपको साइड माउंट फिंगरप्रिंट स्कैनर और फेस रिकॉग्नाइजेशन देखने को मिल जाएगा, यानी कि दोनों के सिक्योरिटी फीचर्स यहाँ पर सेम देखने को मिल जाते हैं। नेक्स्ट गाइस बात करते हैं दोनों के प्राइस सेगमेंट के बारे में। तो वीवो Y16 के अंदर में तीन जी बी बत्तीस जी बी वाला वेरिएंट नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे मिल जाएगा। Three G B sixty four G B वाला वेरिएंट दस हज़ार चार सौ निन्यानवे मिलता है। Four G B sixty four G B वाला वेरिएंट बारह हज़ार चार सौ निन्यानवे मिलता है। वही वीवो Y22 की बात करते हैं, यहाँ पर आपको four G B sixty four G B वाला वेरिएंट चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे मिल जाता है। Six G B one twenty eight G B वाला वेरिएंट सोलह हज़ार चार सौ निन्यानवे मिलता है, यानी कि बेहतर प्राइस थोड़ा सा हाई देखने को मिल जाएगा, बट यहाँ पर लो प्राइस के अंदर आपको तीन वेरिएंट देखने को मिल जाते हैं। नेक्स्ट गाइस बात करते हैं दोनों के कंपैरिजन के बारे में। तो यहाँ पर आपको Vivo Y16 versus Vivo Y22 का कंपैरिजन देख लेते हैं। तो दोनों के अंदर एच डी प्लस रिजोल्यूशन वाला डिस्प्ले देखने को मिलता है। बेहतर प्रोसेसर यहाँ पर हमें वीवो Y22 का देखने को मिल जाएगा, जी एटी फाइव वाला। दोनों के अंदर एंड्रॉइड ट्वेल्व देखने को मिलती है। बेहतर कैमरा यहाँ पर हमें वीवो Y22 का देखने को मिलता है। बेहतर चार्जर और बैटरी यहाँ पर हमें वीवो Y22 की देखने को मिल जाती है। प्राइस सेगमेंट यहाँ पर आपको वीवो Y16 का वेरी लो यानी कि काफ़ी कम देखने को मिल जाता है। बट अगर आप अच्छा स्मार्टफोन परचेस करना चाहते हो तो यानी कि आपके लिए वैल्यू फॉर मनी जो स्मार्टफोन रहने वाला है वो है वीवो Y22, क्योंकि इसके अंदर आपको अच्छा प्रोसेसर, अच्छा कैमरा और अच्छा चार्जर देखने को मिल जाता है। तो गाइस ये था Vivo Y16 versus Vivo Y22 का फ्यूचर कंपैरिजन। आपको इन दोनों डिवाइस में से कौन सा डिवाइस सबसे बेहतर लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताना। तो गाइस आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।